हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ कच्चे आम की गटागट कैंडी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने आधा किलो कच्चा आम लिया है और इसे धोकर अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है। अब इसके छिलके उतार लेंगे। मैंने सारे आम के छिलके उतार लिए हैं। अब इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब इसे एक मिक्सर जार के अंदर डालेंगे और इसे पीस कर इसका पल्प तैयार कर लेंगे। इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है इस तरीके का। अब गैस के ऊपर एक नॉनस्टिक कढ़ाई या पैन रखेंगे और इसे घी से इस तरीके से ग्रीस कर लेंगे जिससे कि ये आपस में ये पैन में चिपके ना। अब इसमें एक चुटकी के जितना हींग ऐड करेंगे। हींग को थोड़ा सा कुक कर लेंगे। अब जो पेस्ट तैयार किया है उसे इसके अंदर डालेंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पर रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए कुक करेंगे। अब इसके लिए मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए एक चम्मच भुने जीरे का पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच काला नमक, आधे चम्मच से थोड़ा कम रेगुलर नमक जो हम डेली खाने में यूज़ करते हैं। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इस पेस्ट के अंदर डाल के और अच्छे से मिला लेंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो पर ही रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए कुक करना है। इसे चलाना नहीं बंद करना, इसे लगातार चलाने, चलाते रहना है। अब इसमें 250 ग्राम के जितना गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है जिससे कि ये जल्दी मेल्ट हो जाए। अब इसे लगातार चलाते हुए मेल्ट करेंगे। इसे लगातार चलाते रहना है, लगातार चलाते हुए कुक करना है। ये कैंडी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ये खट्टी मीठी चटपटी सी होती है। इसे इस तरीके से स्टिकी होने तक इसे कुक करना है और इसे लगातार चलाते रहना है। जब इसमें इस तरीके से बड़े बड़े से बबल्स दिखने लगे तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए तो एक प्लेट के ऊपर ऑयल या घी लगाएँगे। हाथों पर भी घी लगा लेंगे। अब इसमें से थोड़े थोड़े से पोर्शन को निकाल के छोटी छोटी सी गोलियाँ बना लेंगे। छोटी बड़ी अपने हिसाब की गोलियाँ बना लेंगे। आपको जिस तरीके की बनानी हो, बड़ी या छोटी।
अब मैंने ये पिसी हुई चीनी ली है। अब इन गोलियों को इसके अंदर डाल के और अच्छी तरीके से चीनी के साथ में कोट कर लेंगे। मैंने ये सारी कैंडी तैयार कर ली है। आप इसे एक बॉक्स में रखकर और इसे महीनों महीनों तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। Thank you for watching.